Rajasthan में लोकसभा चुनाव से पहले कांग्रेस में अंदरूनी कलह देखी जा रही। कांग्रेस के पुराने और कट्टर नेता बीजेपी का दामन थामने की खबरें उनके सामने आ रही हैं। वहीं कांग्रेस पार्टी इन अटकलों के बीच डैमेज कंट्रोल को सुधारने का प्रयास कर रही है। इस बीच हमारे संवाददाता सुरेंद्र सोनी ने राजस्थान विधानसभा के नेता प्रतिपक्ष टीकाराम जूली से खास बातचीत की है।
चुनाव से पहले दल बदल की लगातार यहां पर राजस्थान में तस्वीरें नजर आ रही है। वहीं अब कांग्रेस जो है वो आ, कंट्रोल डैमेज कंट्रोल को लेकर के कहीं ना कहीं एक बड़ा प्लान तैयार करती हुई नजर आ रही है। लेकिन राजस्थान के अंदर नेता प्रतिपक्ष टीकाराम जूली अभी भी अपने बयानों पर अडिग हैं और उन्होंने कल जो बयान दिया था उससे पूरी प्रदेश की जनता का कहीं ना कहीं उन्होंने ध्यान अपनी ओर आकर्षित किया था। उन तमाम बातों को लेकर के इस वक्त हमारे साथ खास बातचीत के लिए मौजूद हैं। भाई साहब, कल आपने एक लाइन कही कि जो ये दल बदल रहे हैं, क्योंकि देखिए अभी बीजेपी का जो है वो आ, पर, लोटस टेम्पल चल रहा है।
आपको कहना चाहूँगा कि बीजेपी ने लोकतंत्र की नींव को कमज़ोर करने का काम किया है। देश के अंदर अलग अलग परिस्थितियां अलग अलग समय में रही हैं। खूब अच्छी स्थिति भी रही है पार्टियों की और बुरी स्थिति भी रही है, लेकिन जिस प्रकार की राजनीतिक उसूलों के अंदर गिरावट बीजेपी लेके आई है, ऐसा तो कभी किसी दल ने भी नहीं किया होगा। विशेष रूप से विपक्षी दलों के नेताओं को डराना, धमकाना, उनके खिलाफ E D, income tax, C B I की टीमें लगाना और बीजेपी को ज्वाइन करने के लिए मजबूर करना, या चुनी हुई सरकारों को गिराना, या जो अन्य जो सरकारें हैं वहां उनका गठबंधन तोड़वा के अपने साथ सरकारें बनवाना। ये वही बीजेपी है जो नीतीश कुमार के लिए अमित शाह ने कहा था कि हमारे दरवाजे बंद हैं, हम कभी भी इनको नहीं लेंगे, और आज ये उनको वापस ले रहे हैं। बात ये नहीं है कि बीजेपी अपना कुनबा बढ़ा रही है, बढ़ाए, कोई दिक्कत नहीं है, सब करते हैं, लेकिन बीजेपी और कांग्रेस क्या है, ये दो विचारधारा हैं अलग अलग। कांग्रेस
महेंद्रजीत सिंह मालविया, लालचंद कटारिया, रिचपाल मिर्धा, ये
देखिए अभी किसी ने ज्वाइन नहीं की है, अभी किसी ने ज्वाइन नहीं किया, अभी अफवाहें चल रही हैं, तो उस पर तो मैं अभी पहले तो क्या कहूँ।
भाई साहब भाई साहब ये भी ये भी कहा जा रहा है कि आ, मेरी माँ गद्दार निकली। कल मालविया का एक बहुत बड़ा बयान आया कि आ, मुझे आ, अपमान यहाँ पर जो है वो पार्टी में सहना पड़ा, इस तरीके का बयान आया है।
तो अपमान दो महीने पहले नहीं सह रहे थे क्या, या दो महीने में इतना अपमान हो गया?
दो महीने तो हुए हैं, दो महीने पहले तो कांग्रेस पार्टी के ए, सरकार में कैबिनेट मंत्री थे, तभी तो दो महीने तो निकले हैं, तो अब इतना अपमान हो गया।
वो वो कह रहे हैं कि मुझे तीन साल तक मंत्री नहीं बनाया, फिर मेरा नेता प्रतिपक्ष के लिए लगातार आवाज़ चल रही थी।
वो सारी चीज़ें वो सारी चीज़ें वो सब चीज़ें हैं, लेकिन ये सारी चीज़ें अभी कैसे हो गई? आज मेरे मैं समझता हूँ तीस चालीस साल हो गई होगी उनको राजनीति के अंदर, कांग्रेस के अंदर, तब तो ऐसी कोई बात नहीं हुई। जब तीस चालीस साल तक वो पार्टी के साथ रहे, पार्टी ने उनका सम्मान किया है, तो एक ए, बुरी से बुरी स्थिति ये रख लो कि भाई अब सम्मान नहीं किया, तो जब तीस साल सम्मान दिया है तो तीन महीने सम्मान नहीं मिला, तो बस इतने में ही चल दिए। तो।
बिल्कुल, ये थे हमारे साथ में नेता प्रतिपक्ष टीकाराम जूली, जिन्होंने तमाम बातों को लेकर के पर्दा बिल्कुल साफ कर दिया है कि कांग्रेस पार्टी के साथ छोड़ करके अगर कोई नेता अगर बीजेपी में जाता है तो उसकी स्थिति ना तो कांग्रेस पार्टी विचारधारा से मिलती जुलती है और ना ही बीजेपी की विचारधारा से मिलती जुलती नजर आएगी। लेकिन जो दल बदल रहे हैं नेता, उनसे कांग्रेस पर ऐसा कोई खासा इफेक्ट नजर नहीं आएगा। लेकिन तस्वीरें देखनी होगी कि लोकसभा चुनाव में ये तमाम तस्वीरें किस तरीके का रूप लेती है। कैमरा सहयोगी राकेश गुप्ता के साथ सुरेंद्र सोनी, Navtej टीवी, जयपुर।
देश और दुनिया की हर बड़ी खबर के लिए सब्सक्राइब करें Navtej टीवी और पल पल के अपडेट्स के लिए बेल आइकन को दबाना ना भूलें।
क्योंकि आपकी खबरों का भरोसेमंद साथी है Navtej टीवी।